विधायक ने पहुंचने पर गाओं वासियों ने पगड़ी पहना कर अतिती सतकार किया इसके बाद विधायक राजेश नागर ने मैदान में बहुंचे खिलाडियों से परिचे किया राजेश नागर ने खिलाडियों का होसला बढ़ाया विधायक ने बताया कि प्रदेश सरकार लगतार खिलाडियों के उत्थान के लिए कार कर रही है प्रते गाउं में वयाम शाला खोली गई है नीम का गाउं में भी एक खेल स्रेडियम बनाया हुआ है जिसकी टीम शेड का कारेश चल रहा है जल्द ही बन कर तैयार भी हो जाएगा साथ ही साथ विधायक ने सभी आये खिलाडियों से बात करते हुए कहा कि खेल को खेल की भावना से ही खेलना चाहिए किसी प्रकार की द्वेश भावना खेल के समय मन में नहीं लानी चाहिए तब ही वह एक बड़ा खिलाडी बन सकता है पर इस तब शाथ है और जो आया देश्चा पिसे पर तरफ्समें बहुत जब्द्वावना जब्द्वावना इस तब शाथ है